Hello everyone, welcome back to Ninjaprep. This is kapil Goyal, your educator and mentor for PG physics. तो बहुत दिनों से कई बच्चों की क्वेरी आ रही थी कि नेहू और असम यूनिवर्सिटी के ऊपर वीडियो बनाई जाए। हालांकि इस वीडियो के अंदर मैं कोर्सेज वगैरह की बात नहीं करूंगा कि कौन से कोर्स यहाँ चलते हैं और कितनी उनमें सीट है, क्या फीस है, इसको लेके ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाए हुए हैं, वो आप सर्च कर सकते हैं, वहाँ पर मेरा ही वीडियो आपको मिलेगा तो वो देख भी सकते हैं आप। इस वीडियो में मैं ये बात करने वाला हूं कि नेहू में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं, आप पीजी एडमिशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं नेहू के अंदर, नॉर्थन ईस्टर्न हिल यूनिवर्सिटी के अंदर, तो यहाँ पर merit list कैसे बनती है, है ना, merit list कैसे बनती है, Reservation criteria यहाँ पर क्या है और किन लोगों को यहाँ पर एडवांटेज मिल सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। वीडियो को स्टार्ट करें उसके पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगी, प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल को आप सब्सक्राइब करें ना करें वो एक अलग बात है, लाइक जरूर कर दें। हो सकता है आप में से कुछ लोगों का ये वीडियो, कुछ लोगों के काम का ना हो ये वीडियो, पर ऐसा भी है कि बहुत सारे लोगों का ये वीडियो काम का हो सकता है। तो आपके लाइक करने से ये वीडियोस ऐसे लोगों तक पहुंच जाता है जो इनको वास्तव में सर्च कर रहे होते हैं। तो please do like my video and possible हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी जरूर करें और करवा सके तो सब्सक्राइब भी जरूर करवाएं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि यहाँ पर जो क्राइटेरिया है, यहाँ पर जो रिजर्वेशन है वो केवल एस सी एस टी के लिए है, यानी कि यहाँ पर ओबीसी का आपको कोई भी रिजर्वेशन देखने को नहीं मिलेगा। ईडब्ल्यूएस को यहाँ पर जरूर सीट है as per the government of India. उसके अलावा यहाँ पर ओपन कैटेगरी में 50% सीट है एंड 50% सीट्स है एस सी एस टी के लिए। जिस तरह से मैंने आपको बताया था बीबीएयू का, बीबीएयू में जिस तरह से ओबीसी का कोई क्राइटेरिया नहीं है, ठीक उसी तरह से यहाँ पर भी ओबीसी का कोई क्राइटेरिया नहीं है। ओबीसी के जितने भी बच्चे हैं वो सारे के सारे यहाँ पर ओपन कैटेगरी में कंसीडर होंगे। इसके अलावा अगर आपके पास एस सी एस टी आपकी कास्ट है या एस सी एस टी का आपके पास प्रॉपर सर्टिफिकेट है जो कि सेंटर से बना हुआ है, तो ही आप एस सी एस टी में कंसीडर होंगे। ईडब्ल्यूएस का भी सेम क्राइटेरिया है, अगर आपके पास सेंटर का बना हुआ ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट है तो ही आप ईडब्ल्यूएस के अंदर कंसीडर होंगे। रिजर्वेशन ईडब्ल्यूएस को उतना ही है 10% का, जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के नॉर्म्स के अकॉर्डिंग है। अब ये जो 50-50% सीट्स बटी हुई है, मतलब अगर 100 सीट है तो 100 सीट में से 50 सीट ओपन कैटेगरी में, यानी कि जनरल ओबीसी या जो भी हैं सबके पास जा रही है, और उसके बाद 50% सीट्स जा रही है एस सी एस टी को। जो ईडब्ल्यूएस का 10% है वो कहाँ से आएगा, जनरल की सीट में से आएगा, है ना। ईडब्ल्यूएस का जो 10% है वो कहाँ से आएगा, जनरल की में से, यानी कि जनरल की 50 है तो 50 का 10% कहाँ कहाँ चला जाएगा, ईडब्ल्यूएस में चला जाएगा। उसके बाद यहाँ पर कौन कौन से क्राइटेरिया लगते हैं जिससे कि स्कोर बनता है, यानी कि merit list जो प्रिपेयर होती है इस कैटेगरी के अलावा भी वहां पर और वेटेज भी दिए जाते हैं, तो वो कौन कौन से वेटेज होते हैं उसकी हम बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर एक तो सबसे मोटा जो वेटेज होता है वो होता है एजुकेशनल बैकवर्ड एरिया।
यानी कि अगर आप डोमिसाइल ऑफ मेघालय, मेघालय के रहने वाले हैं और वहाँ का आप सर्टिफिकेट प्रोवाइड करा देते हो, करा देते हैं तो जब merit list बनती है तो उसके अंदर आपको एक्स्ट्रा मार्क्स मिलते हैं। merit list बनती है तो उसके अंदर आपको एक्स्ट्रा मार्क्स मिलते हैं यदि आप एजुकेशनल बैकवर्ड एरिया से हैं। इसके अलावा भी कुछ एरियाज हैं जो मैंने यहाँ पर, अ, मेंशन नहीं किए हैं, वो आप इसके प्रॉस्पेक्टस में देख सकते हैं। पर अगर आप वहाँ का डोमिसाइल सर्टिफिकेट लगाते हैं, अगर वास्तव में आप वहाँ के हैं तो वहाँ आपको एज मिलेगा, यानी कि एडमिशन में आपको प्रेफरेंस दिया जाएगा। फिर उसके बाद बात करें यहाँ पर जो एनएसएस के जो कैंडिडेट्स हैं, अगर उनने, उन्होंने ये पर्टिकुलर चीज़ें कंप्लीट की हुई हैं, 240 hours of service in span of 2 years, donated blood in NSS और participate in inter university state national NSS event, इसका आपके पास कोई सर्टिफिकेट है, नेशनल कैडेट कोर का आपके पास सर्टिफिकेट है, तो आपको वेटेज मिलेगा। यानी कि जो merit list बनेगी उसमें आपका स्कोर कंसिडर किया जाएगा। कितना परसेंट वेटेज कंसिडर किया जाएगा? 3%। तो इसका जो वेटेज कंसिडर किया, किया जाएगा वो 3% का होगा। और इसके अलावा जो यहाँ पर नेहू एम्प्लॉय हैं, यानी कि जिनके फादर मदर या कोई भी जो रिलेटिव है वो काम करता है नेहू के अंदर, या नेहू में काम करने वाले जो लोग हैं उनके बच्चे अप्लाई कर रहे हैं CUET PG से, तो उनको 10% का वेटेज मिलेगा, है ना। उनको कितने परसेंट का वेटेज मिलेगा? 10% का वेटेज मिलेगा मार्क्स के अंदर। फिर उसके बाद बात करें हम और कौन से वेटेज है यहाँ पर, तो अगर आप कोई स्पोर्ट्स का, in case of students who have graduated from a college affiliated to और maintained by NEHU, a weightage of 10% shall be given. ठीक, उसके बाद यहाँ पर आपको एजुकेशनल बैकवर्ड का नेशनल लेवल पर 5% का उसको वेटेज मिलेगा, 5% का, और more than 5% below the national level तो वो 7% का, 5 से 7% का वेटेज मिलेगा। Weightage for outstanding woman man, और अगर आपका स्पोर्ट्स में आउटस्टैंडिंग ट्रैक है तो उसका आपको वेटेज मिलेगा। अगर, अगर आपने इंटरनेशनल लेवल पर पार्टिसिपेट किया है तो 10% का वेटेज, स्टेट और नेशनल लेवल पर रिप्रेजेंट किया है तो 5% और नेशनल लेवल इंटर यूनिवर्सिटी में आपने रिप्रेजेंट किया है तो 3% का आपको वेटेज मिलेगा यहाँ पर। उसके बाद सिलेक्शन प्रोसेस कैसा होगा, एक तो आपका CUET PG का जो स्कोर है वो कंसिडर किया जाएगा। उसके बाद आपके जो ये वेटेज हैं, अगर आपने सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स लगाए हैं तो इन्हें भी कंसिडर किया जाएगा। अगर आप यूनिवर्सिटी ऑफ नेहू से ही पढ़े हैं, यानी कि आपने नेहू से ही पढ़ाई की हुई है, तो भी आपको वेटेज मिलेगा। तो ऑटोमेटिकली नेहू से जो पढ़ा हुआ है उसका 50% यहाँ पर सिलेक्शन तय है, क्योंकि नेहू से जो यहाँ पर पढ़ा हुआ है उसको बहुत ज़्यादा मार्क्स मिल जाते हैं। यानी कि आप कह लो जिस तरह से हम दिल्ली यूनिवर्सिटी की बात करते हैं कि वहाँ पर 50% सीट्स हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी वालों के लिए और 50% आउटसाइडर्स के लिए, तो ठीक उसी तरह से यहाँ पर जिन्होंने नेहू से अपनी ग्रेजुएशन की हुई है और वापस पीजी करना चाहता है तो उसका सिलेक्शन लगभग लगभग हो जाता है अगर उसने CUET PG का एग्जाम दिया हुआ है। अब देखते हैं merit list कैसे बनती है। देखो आपके सामने एक merit list बनी हुई है, यहाँ हाइड किए हुए हैं, नेम्स हाइड किए हुए हैं मैंने। देखो यहाँ पर आपको दिख रही है यूनिवर्सिटी, ये यूनिवर्सिटी लिखी हुई है और यहाँ पर लिखा हुआ है मणिपुर यूनिवर्सिटी। अब यहाँ पर कॉलम्स देखो, कैटेगरी एससी।
CUET स्कोर का एक कॉलम, उसके बाद नेहू वेटेज। नेहू वेटेज मतलब अगर आपने university of northern eastern hill university यानी कि नेहू से आप पढ़े हैं तो आपको यहाँ पर वेटेज मिलेगा, अदरवाइज यहाँ पर कितना आ जाएगा, जीरो। लिटरेसी रेट यानी कि अगर आप बैकवर्ड एरिया से नहीं है तो यहाँ पर जीरो, तो टोटल आपका स्कोर हो गया 184। इसी तरह से यहाँ पर ये देखो, जिसने इसने ये जो बच्चा है इसने नेहू से अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट की है, तो इसका CUET स्कोर है 143, इसका 184 है, इसका 143 है। इसको कितने मार्क्स मिल गए, 40 मार्क्स मिल गए। 143 प्लस 40 इसके मार्क्स हो गए 183 और इसके मार्क्स CUET PG के अंदर आए थे कितने, 184। तो आप समझ गए होंगे जो मैं कहना चाह रहा हूँ कि अगर आप नेहू से है, आपने नेहू से ग्रेजुएशन किया है तो आपके 40% जो मार्क्स हैं, 40 नंबर है, वो सीधे सीधे वेटेज के जुड़ जाते हैं और आपका स्कोर हो जाता है हाई। तो ऑटोमेटिकली इनडायरेक्टली मैं बात करूं तो यहाँ पर 50% का रिजर्वेशन है जिन्होंने नेहू से ग्रेजुएशन किया हुआ है। एक और merit list मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे कि ये merit list देखो, इसमें बहुत सारे कॉलम्स है। एक कॉलम है कैटेगरी का, एक है नेहू वेटेज। अब जो नॉन नेहू है उसको यहाँ पर जीरो नंबर दिए जा रहे हैं, और जो नेहू से है जिसके आगे 40 लिखा हुआ है, 40, इसका मतलब उसकी ग्रेजुएशन कहाँ से है, नेहू से है। तो यहाँ पर देखो ये 40 40 40, ये ग्रेजुएशन CUET के मार्क्स देखो, इनके इनके मार्क्स है 190, इसके 154, 154 में 40 ऐड हो गया, 184 इनके मार्क्स हो गए। इनके 196 ऑलरेडी है, यहाँ पर 152 में 40 ऐड कर दिए, यहाँ पर 118 में 40 ऐड कर दिए, तो यहाँ इस तरह से ऐड हो रहा है। अब जो इकोनॉमिक बैकवर्ड एरिया का मैं आपको बता रहा था उसका वेटेज मैक्सिमम 20% तक ये ले रहे हैं। कैसे ले रहे हैं, जो मैंने आपको एरिया बताए थे उस एरिया के डोमिसाइल के आप हो तो आपको वो स्कोर भी मिलेगा। जैसे कि यहाँ पर दो बच्चों को मिला हुआ है और ये मिला हुआ है 28 और 28, तो फिर ये स्कोर बढ़कर और हो गया 188 ये हो गया, 40 मार्क्स ये ऐड हो गए और 28 मार्क्स ऐड ये हो गए, तो ये मार्क्स बढ़कर इतने सारे हो गए। ठीक है, तो अगर आप नेहू के लिए अप्लाई कर रहे हैं और आप इनमें से किसी एक एरिया के रहने वाले हैं जो मैंने बताया है, तो सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स आप लगाओ तो आपको वहाँ पर वेटेज मिलेगा। अगर आप स्पोर्ट्स से हो, आपके पास स्पोर्ट्स के कोई सर्टिफिकेट है तो वो आप लगाओ, वहाँ पर आपको वेटेज मिलेगा। अगर आपने नेहू से ग्रेजुएशन किया हुआ है तो ऑटोमेटिकली आपके जो मार्कशीट है वो बोलेगी, मतलब आप जब रजिस्ट्रेशन करोगे तो वहाँ पर लिखा आएगा साफ साफ मेंशन कि आपकी नेहू से ग्रेजुएशन है, तो वो ऑटोमेटिकली आपको वेटेज मिल जाएगा। बाकी नेहू से आप नहीं हैं और आपको वेटेज लेना है तो आपके पास ये ये चीज़ें होनी चाहिए, या तो आप इकोनॉमिक बैकवर्ड एरिया से हो वो एक बार चेक कर लेना। उसके अलावा आपके पास एनएसएस, एनसीसी या स्पोर्ट्स के कोई सर्टिफिकेट है तो वो ज़रूर लगाना, आपको उससे वेटेज यहाँ पर मिलेगा। बाकी अगर मैं नंबर ऑफ सीट्स की बात करूँ तो नंबर ऑफ सीट्स लगभग लगभग हर एक कोर्स में 40 या 45 के आसपास है, जिसमें से 50% सीट्स चली जाती है ओपन कैटेगरी में, 50% सीट्स चली जाती है एससी एसटी को, और जो ओपन कैटेगरी की 50% सीट्स है उसमें से 10% सीट आती है किसको, इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन को। फीस यहाँ पर बहुत ज़्यादा नहीं है, फीस लगभग पैंतालीस सौ छियालीस सौ रुपये पड़ती है। एमएससी कोर्सेज की अगर मैं बात करूँ, हॉस्टल फीस भी बहुत मामूली सी है, तो फीस के मामले में तो बहुत ही बढ़िया है कि बहुत कम फीस है। नेहू की merit list किस तरह से बनती है तो होपफुली आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, और अगर आपके पास सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स हैं तो ये ज़रूर लगा देना, आपको उसका एडवांटेज मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then thank you, bye bye.